Hi everyone, welcome to Nasima's cook book. आज मैं सबसे पहले एक पैन ले रही हूँ, इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है।
आज क्या बन रहा है?
आज मैं जो बनाने वाली हूँ बस देखते ही जाओ। यहाँ मैंने ले लिया है एक कप दूध। इस दूध को हल्का सा गुनगुना होने देते हैं। इसमें डाल रही हूँ मैं दो इलायची, जिसे मैंने थोड़ा सा तोड़कर डाला है। आधा कप यहाँ पे मैं मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। यहाँ पे आधा कप मिल्क पाउडर डालकर मैं इसे मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से। दूध हल्का सा गुनगुना हो जाए तभी मिल्क पाउडर डालिएगा, इससे दूध में मिल्क पाउडर अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे, उसकी गुठलियाँ नहीं बनेगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ छेना। इस छेने को मैंने घर पे ही एक लीटर दूध से बनाया था। इसका पानी मैंने पूरा निकाल दिया है, देख पा रहे होंगे बहुत ही सॉफ्ट छेना है, गाय के दूध से बना हुआ ये छेना है, फुल फैट मिल्क से। तो ये छेना बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी, बस चलाते हुए इसे मिक्स करना है। और ये देखिए इसकी गुठलियाँ ना हो, इसे अच्छी तरह से चलाकर मिक्स करिए और इसे पकाते रहिए। थोड़ी देर में ये देखेंगे आप रिड्यूस होने लगेगा और गाढ़ा होने लगेगा। बस इसे आप चलाते रहिए, नीचे चिपक ना जाए ये ध्यान रखिए। यहाँ पे मैंने फ्लेम को बिल्कुल लो रखा हुआ है, बस चलाते जाइए और ये इसे पकने दीजिए। थोड़ी देर बाद मैं इसमें डाल रही हूँ केसर भिगो के मैंने रखा था केवड़ा वाटर में, वो डाल रही हूँ। बस थोड़ा सा मैंने डाला है, हल्का सा कलर चेंज हो गया, देखिए क्रीमी कलर आ गया है। अगर ना डालना चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं, बस थोड़ा सा केवड़ा वाटर। अगर आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन केवड़ा वाटर डालने से ना काफ़ी अच्छा सा खुशबू आता है। यहाँ पे मैं मिश्री डाल रही हूँ, मिश्री का यूज़ कर रही हूँ। मैंने ऐसे ही डाल दिया, इसे पीसा नहीं है मैंने। आप ही देखेंगे थोड़ी देर में ये घुलने लगेगा और देखिए घुल गया है पूरी तरह से। आप चाहें तो चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इलायची जो डाला था ना वो मैं निकाल दे रही हूँ, अब उसकी ज़रूरत नहीं। तो इलायची और केवड़ा वाटर दोनों का कॉम्बिनेशन में जो खुशबू आती है ना बहुत ही अच्छी। ये अब इकट्ठा होने लग गया है, देखिए इसे बहुत ज़्यादा ड्राई ना करें, पैन को छोड़ने लगेगा, इकट्ठा होने लगेगा, बस आप उसे उतना ही पकाइएगा। मैं इसे एक बोल में निकाल रही हूँ और इसे हल्का सा ठंडा होने का वेट करूँगी। बस हाथ देने लायक हो जाए इतना ठंडा कीजिएगा और इसे हाथ से अच्छी तरह से मसल लेना है। मसलने के बाद इसे मैं पोर्शन में डिवाइड करूँगी। इसे बस छोटा छोटा सा यहाँ पे मैं ले रही हूँ बॉल, बस इस तरह से रख लूँगी ताकि इक्वल पोर्शन में डिवाइड हो और हमारा जो मिठाई है वो इक्वल बने। तो यहाँ पे इस तरह से मैं इसे जस्ट डिवाइड करके रख रही हूँ, इसे मैं बाद में बनाऊँगी। और बस इस तरह से देखिए लगभग सात मिठाई यहाँ पे हमारी बन जाएगी। तो एक लीटर दूध का छेना मैंने लिया था, जिससे हमारी सात मिठाई बन जाएगी। अगर आप थोड़ा छोटा बनाएंगे तो और ज़्यादा बन सकती है। मैं इसे थोड़े बड़े बड़े साइज़ में रखूँगी और इसे इस तरह से आपको चिकना कर लेना है। ज़्यादा दबाइएगा नहीं, बस हल्के हाथ से इसे गोल करने के बाद हाथ में इस तरह से करेंगे और ये देखिए कितना अच्छा सा शेप बन जाता है। बहुत ही सॉफ्ट होता है ये। और बनाकर मैं मैं इसे रख रही हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में। और इसे बस इसी तरह से आप बनाइए, मैं जैसे दिखा रही हूँ। हल्का सा दबाकर पहले इसे गोल कर लीजिए और उसके बाद इस तरह से करेंगे तो ये बिल्कुल लड्डू जैसा बन जाएगा। तो इस तरह से मैंने सारे बना लिए हैं। अब केवड़ा वाटर जो मैंने केसर में भिगो के रखा था, थोड़ा थोड़ा मैं लगा दे रही हूँ ऊपर से, ताकि ये बिल्कुल मिठाई की दुकान में जिस तरह की मिठाई बनती है ना वैसा ही लुक आएगा इसका, और कोई आपको बता ही नहीं पाएगा कि ये घर की बनी हुई है मिठाई या बाहर की। मैंने बस इसे चांदी का वर्क और थोड़ा पिस्ता लगाकर गार्निश किया है। आप जैसे चाहें, जो भी हो आपके पास, बादाम कुछ भी हो आप लगा सकते हैं, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो मैंने जस्ट ऊपर से थोड़ा सा वर्क लगाया है और पिस्ता लगाया है और लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है, बिल्कुल शॉप जैसा।
यमी मिठाई मुझे तो अभी दो।
बना के ट्राई एक बार ज़रूर कीजिएगा, पसंद आ जाए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye.